हेलो बच्चों, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे based on apoptosis and necrosis. हम लोग एपोप्टोसिस और नेक्रोसिस के बारे में पढ़ चुके हैं अपने पिछले वाले लेक्चर में। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें और उसके बाद ही ये वाली वीडियो आप देखें। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चंस और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या कहता है। पहले क्वेश्चन के according apoptotic bodies can be recognised with the presence of these on the surface. Apoptotic body को हम कैसे रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, कैसे पहचान सकते हैं, किसकी प्रेजेंस होती है उन पर? तो यहाँ पर ऑप्शन है हमारे पास phosphatidyl tyrosine, phosphatidyl serine, phosphatidyl choline या फॉस्फेटिडाइल इनोसिटॉल। ठीक है, तो यहाँ से आपको नाम से याद आ रहा होगा कि अगर आपने पढ़ा होगा एपोप्टोसिस तो आपको फॉस्फेटिडाइल से याद आ रहा होगा, पर फॉस्फेटिडाइल तो यहाँ पे सभी हैं, तो इसलिए कौन सा आंसर होगा इसका? इसका आंसर होगा बच्चों फॉस्फेटिडाइल सेरीन। जब भी कोई भी सेल जिसका एपोप्टोसिस होने वाला होता है तो उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर जो अंदर की तरफ फॉस्फेटिडाइल सीरीन होता है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बाहर की तरफ आ जाता है। ठीक है, इसलिए जहाँ पर भी एपोप्टोसिस होने वाला होता है वहाँ पर जो फॉस्फेटिडाइल सीरीन होता है वो बाहर की तरफ आ जाता है और दिखाई देने लगता है। This cell organelle participates actively in animal apoptosis. हमें बताना है इनमें से कौन सी सेल ऑर्गेनेली एक्टिवली पार्टिसिपेट करती है एनिमल एपोप्टोसिस में। हमारे पास ऑप्शन है न्यूक्लियस, वैक्यूल, माइटोकॉन्ड्रिया या क्लोरोप्लास्ट। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? इसका आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। इसको आप तब समझेंगे जब आप एपोप्टोसिस की प्रोसेस को समझेंगे। एपोप्टोसिस की प्रोसेस में जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, जब हम एपोप्टोसिस को डिटेल में समझेंगे तब हम इसको समझ पाएंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। This can not be killed by apoptosis. इनमें से क्या एपोप्टोसिस की प्रोसेस के द्वारा मारा नहीं जा सकता है, किल नहीं किया जा सकता है? Immune cells, cells with DNA damage, cancer cells, a cell infected with virus. क्या एक इम्यून सेल को हम एपोप्टोसिस से नहीं मार सकते हैं? बिल्कुल मार सकते हैं। इम्यून सेल्स भी एपोप्टोसिस से मर सकते हैं। सेल्स में डीएनए डैमेज, अगर किसी भी सेल में डीएनए का डैमेज होगा तो क्या उसको एपोप्टोसिस से नहीं मारा जा सकता है? बिल्कुल मारा जा सकता है। तो ये दोनों ऑप्शन तो गलत हैं। अब आती है कैंसर सेल और सेल इन्फेक्टेड विद वायरस, तो इन दोनों में हो सकता है। तो ऐसा कौन सा सेल है जिसमें कि एपोप्टोसिस नहीं हो सकता है? तो जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो है कैंसर सेल। ठीक है, तो कैंसर सेल में एपोप्टोसिस नहीं होता है, जबकि वायरस वाले जो सेल्स होते हैं जो उस वायरस से इन्फेक्ट हो जाते हैं उनमें भी एपोप्टोसिस हो जाता है। कैंसर सेल्स में नहीं होता है क्योंकि एपोप्टोसिस के लिए जो भी फैक्टर्स चाहिए होते हैं कैंसर सेल में वो डाउन रेगुलेट रहते हैं।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। This is an active cell death process. इनमें से कौन सी प्रोसेस एक एक्टिव सेल डेथ प्रोसेस है? नेक्रोसिस, लाइसिस, एपोप्टोसिस या सेंसेस। तो इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर है बच्चों एपोप्टोसिस। एपोप्टोसिस एक एक्टिव सेल डेथ प्रोसेस है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The special enzymes are release during necrosis from. जब नेक्रोसिस होता है तो स्पेशल एंजाइम्स रिलीज होते हैं, तो वो एंजाइम कौन सी ऑर्गेनल से रिलीज होते हैं? ऑप्शंस हैं lysosomes, vacuoles, cytoplasm, Golgi bodies. तो क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर होगा लाइजोसोम्स। लाइजोसोम से एंजाइम्स निकलते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The apoptosis is classified as. Apoptosis को कहते हैं programmed cell death, non programmed cell death, mitotic cell death या एक्सीडेंटल सेल डेथ। तो ये तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा प्रोग्राम्ड सेल डेथ। हम एपोप्टोसिस को प्रोग्राम्ड सेल डेथ बोलते हैं। Which of the following statement is not true about necrosis? Necrosis के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? सेल साइज इंक्रीजेस, सेल का साइज बढ़ जाता है। एनर्जी इंडिपेंडेंट प्रोसेस है। साइलेंट डेथ इसको कहा जाता है, इसमें सेल जो है बर्स्ट हो जाता है। तो कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है इनमें? तो सही कौन सी नहीं है? साइलेंट डेथ वाली। ठीक है, ये साइलेंटली बिल्कुल भी डेथ नहीं होती है सेल की। नेक्रोसिस में सेल बर्स्ट हो जाते हैं जो कि आसपास के सेल को भी इन्फेक्ट करते हैं। तो साइलेंट कैसे हुई? तो साइलेंट डेथ नहीं होगी, साइलेंट डेथ एपोप्टोसिस होती है। Which of the below is a single cell phenomena? इनमें से कौन सा फिनोमिना सिंगल सेल फिनोमिना है? नेक्रोसिस, एपोप्टोसिस, लाइसिस या नन ऑफ द अबव। तो इसका आंसर है एपोप्टोसिस। ठीक है, एपोप्टोसिस सिंगल सेल फिनोमिना होता है। नेक्रोसिस इन्वॉल्व, नेक्रोसिस में क्या-क्या चीज़ें होती हैं? Breakdown of plasma membrane, plasma membrane का टूटना, D aggregation of ribosome, ribosome का डी एग्रीगेट होना, रप्चरिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया का रप्चर होना, टूटना, ठीक है, ऑल ऑफ दीज। तो या फिर इन ये जो सब चीज़ें हैं ये सभी होती है नेक्रोसिस के दौरान। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दीज, ये सभी इवेंट्स होते हैं ड्यूरिंग नेक्रोसिस। अब चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन पर आज के। Apoptosis is the property of dash cell. Apoptosis कौन से सेल की प्रॉपर्टी होती है?
Non vertebral, vertebral, non chordate या नन ऑफ दीज. तो हमें बताना है किस सेल में एपोप्टोसिस होती है। तो इसका आंसर है वर्टिब्रल सेल। जो एपोप्टोसिस होती है वो सिर्फ वर्टिब्रल सेल की प्रॉपर्टी है, नॉन वर्टिब्रेट्स में वो नहीं होती है। तो बच्चों इस तरीके से ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे based on apoptosis and necrosis. मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।